नमस्कार आप देख रहे हैं रहस्य लोग आज हम लोग कथाओं के इस रहस्य में किताब का एक और पर ना पढ़ेंगे आस्था और विश्वास की स्याही से लिखे इस पन्ने का एक एक हर्फ सोचने पर मजबूर करेगा बड़े शहरों की उची इमारतों लक्षरी गाड़ियों ऐसी दफ्तरों और घड़ों में रहने वाले लोग इस कहानी पर यकीन करें न करें लेकिन मानिताएं कहती हैं कि ये जो भी कुछ हो रहा है सच है और खुदा की रजा से हो रहा है और इस रजा के पीछे राज क्या है ये समचने की जरूरत है तो आज रहसलोग में आप देखेंगे वो जगह जहां खुदा के बंदों को हर बला से निजात मिल जाती है भूत प्रेत पराई आत्माई अंजान रूहें ये नाम हमने आपने दिये है इनके अस्तित्व पर कोई यकीन करे न करे लेकिन यहां का महौल एक बारगी सोचने पर मजबूर जरूर करता है अजीब हरकते करते हैं चीखते चिलाते फुझ से बाते करते जैसे जंजीरों से जकड़े सिर्फ पठकते जमीन पर लोटते ये बदन ये इनसान है या इनसान की शक्ट में कोई होग है इन पर कोई जादू टोना हुआ है या कोई फूट प्रेख सवार है परिशान करने वाले ऐसे हारात देखकर एक बार तो दिमाग जरूर सवार पूचता है कि आखिर ये सब हो क्यों रहा है इस सवाल की तलाश तो लंबी है लेकिन ये मानिता जरूर है कि यहां आकर इन बदरूहों को भी चैन मिल जाता है और उससे तबाह इनसान को सुकूम ऐहसर होता है कहते हैं कि एक बार इस जाल की छाओं में आ जाओ तो हर जन्जाल से निजात मिल जाती है हर इलाज से हारे शक्स को भी यहां आकर सिहत नसीब होती है आगर कौन सी है ये जगा 36 कौम के ये सहता रखते हैं 36 कौम के लोग आते है ये कौन सा इलाका है ये कोई अस्पताल है या कब्रिस्तान कहा है ये जाल जिस से होकर जिन्दा इनसान तो क्या आत्माएं भी अपनी मुरादे पूरी करने का रास्ता पा जाते हैं प्रेड है जो सेक्डो साल पुराना है लोग कहते हैं चार सो साल से भी जादा पुराना कहते हैं इस जाल के पत्तों में तवासा कमाल है इस जाल की च्छाओं में मासी महब्बत है इस जाल में वो जादू है कि इसके करीब आकर हर रूह सुकूं का एहसास करती है इस कहानी में आप देखेंगे कि यहां आने वाले जाहरीन इस जाल से लिपट कर कैसे अपना दुखतर्द हलका करते है यह पीर की जाल है और जाल ओर के प्रतापुरा गाउं में इसी पीर की जाल के नीचे है डाडा अब्बनशाह की मजार गुजराथ सीमा के करीब राजस्थान के जालोर से 210 किलोमिटर दूप और सांचोर से 6 किलोमिटर पर एक गाउं है प्रतापुरा शेहर की भागती दोड़ती जिंदगी से दूप, कहीं पीछे छूप चुका एक आमसा गाउं प्रतापुरा ये गाउं एक मामले में बेशक अमीर है यहां मौचूद है खौमी एक्ता की मिसाल ये दर्गाव जिसे पीर की चाल दर्गाव कहते हैं यहां का माहौन दिखाता है कि यहां हिंदू, मुसल्मा, सिख, इसाई सभी सियारत को आते हैं सभी धर्मों के आस्था का केंडर है, ये सेंक्रों साव करते हैं यहां पे अजमयर में शूफि संत की दर्गा उसी तरह यहां पर भी दादा अबन सांथ की दर्गाव है जो उग्शूफि संत थे जिसमें इनके मज़भ का कोई भी इसमें बिकाव नहीं है, हर मजभ की लोगभ जाते हैं दादा अबन्शा की ये दरगाह घरीब चारसो साल से भी जादा पुरानी बताई जाती है कहा जाता है के घरीब चार सारे चारसो साल पहले हजलत मख्दूम बीर दादा अबन्शा का जन्द सिंद्परांद के हाला शेहर में हुआ था पीर दादा अबन शाह सूफी संथ थे कहा जाता है कि एक बार दादा अबन शाह ने पतापपुरा के खने जंगलों में आराम फरमाया था सुबा उठकर उन्होंने जाल के पेड़ की लकड़ी से दातून किया और जाल की लकड़ी को वही जमीन में गाड़ दिया जहां पर दादा अबन शाह ने दातून का आथा वहीं ये विशाल जाल का पेड़ना है तीन दिन के बार दिनके मुरीदों को यहां भेजे देखने के लिए और तो देखा तो जाल की जो स्वाग लगया था उसमें तीन पत्ते हरे निकल चुके थे जाल के पत्ते भी खाते हैं यहां पर पूरी मजार पर इसी जाल का साया है यहां पे गुमबद बनाने का इनका दवाट अफ़ गुम नहीं है इसलिए हमने इस मजार पर कोई गुमबद वगया नहीं है लोगों का मानना है कि गरीब 400 साल पुरानी है पीर डाडा अबन शाह की लगाई यह जाल कहा जाता है इस जाल की च्छाओं में वो ताकत है कि हर रूख यहां आकर सुखूं का एहसास करती है पीर डाडा अबन शाह ने उस वक्त अपने साथ आए मुरीदों को वसीयत लिख कर दी थी कि उनकी कहीं भी वफात हो जाए तो उनकी मजार प्रताब पुरा गाउं में ही बनाई जाए पीर डाडा अबन शाह में गुजरात के वारा गाउं में अपना शरीर छोड़ा तो वहां से मिली उनकी वसीयत के मताबिक प्रताब पुरा की इस जाल के नीचे ही उनकी मसार बनाई गई उस दिन से इस जगह का नाम पीर की जाल बढ़ा कहा जाता है कि पीर की जाल के नीचे डाडा के परिवार की चार मसारे हैं जिरात, राइस्तान, बाराष्ट, दिल्ली, हरियाना, पंजाब, सब जगे से लोग आते हैं और यहाँ दीन दुखी जो लोग आते हैं उनको सब तरह से फाइदा होता है भूस पलीद वाले अब भी आते हैं, जिन जनात वाले भी आते हैं इस जाल को देखकर आपको यकीन हो गया होगा, कि डाड़ा अबबन शाह की यह दरगाह 400 साल पुरानी है हर दर्ज से हारे जाहरीन यहां से खाली हाथ महीं जाते डाड़ा के दर पर माधा टेक कर, डाड़ा की मजार पर चादर चढ़ा कर, वो इस यकीन के साथ वापस लोटते हैं कि जब वो घर पहुँचेंगे, तो उनकी मुराद पूरी हो चुकी होगी पीर की जाल पर बनी दर्गाह पर हर मजभग के लोगों की आस्था बनी हुई है देश के कोने कोने से जाहरी यहां आते हैं ऐसा नहीं है कि राजिस्थान से सटे होने की वज़ा से गुजरात और पंजाब के लोगों का ही यकीदा इस दर्गाह पर है कहा जाता है कि कराची से लेकर दिल्ली तर्ग, अस्पतालों से हारे लोग इस यकीन के साथ यहां आते हैं कि यहां इनका मर्स दूख होगा कोई मुराद लेकर आता है तो कोई मर्स किसी को माली दिक्कते हैं तो किसी को घरानी की परेशानी हर दर्स से ठकेहारे लोग यहां मजार पर चादर चड़ा कर हमन चैन की दूआ मांगते हैं कहते हैं दर्गाह पर चड़ाई जाने वाली यह चादर मुराद पूरी करने की गारंटी है लोगों का यकीन यहां तक है कि हमने बाबा के दर पर चादर चड़ा ली अब घर पहुचते पहुचते मन्नत पूरी हो जाएगी यहां दूर दूर से इबादत के लिए लोग आते हैं लेकिन यहां आने वालों में उनकी तादाद ज्यादा है जो शारिरिक या मानसिक परेशानी से दोचार हैं कोई अपने बच्चों के लिए दूआ मांगा है तो कोई अपनी मा और बहन के लिए किसी पर अंजान रूख का साया है तो किसी को दिमागी बीमारी में खेर रखा है महिनों इलाज कराकर लाखों खर्च करके जब राहत नहीं मिलती तो लोगों को परवर्दिगार का ही तो सहरा होता है ये कही सुनाई बातें हो सकती हैं लोगों की माननेताएं हो सकती हैं आप शायद यखीन करें न करें कई से अंधविश्वास का नाम भी देंगे लेकिन तस्वीरें देखकर आप ही ज़रूर समझ सकते हैं कि लकडी के इस छोटे से घोडे पर यहां आने वाले लोग पूरा प्रोसा करते हैं लोगों का मानना है कि ये घोडा चमतकारी है दरगापर लकडी के घोडे को उस शक्स पर से घुमाया जाता है जिस पर माना जाता है कि किसी भूत प्रेट का साया है ऐसी मानता है कि घोडा घुमाने से उस शक्स पर आई आत्मा अपने आप बोनने लगती है उस बद्रूव से पूछा जाता है कि वो इस जिसमें क्यों दाखिन हुई है अब तक यहां भूद प्रेट से पीड़ित ऐसे लाखो लोगों को चैन दिला है यही वज़ा है कि यह दर्गाह सभी मजब के लोगों के लिए ठिकाना ये यकीदा बन नहीं है दर्गाह परिसर में भूद प्रेट से पीड़ित दर्शनों लोग पड़े रहे हैं कुछ चिलाते हैं तो कुछ तरह तरह की आवासे निकालते हैं अलग अलग हरकते हैं यहां तक कि कुछ लोग जंजीरों से चकड़े की में जाएंगे हैरानी इस बात ही है कि लोग बड़ी शथा के साथ अपने करीबियों को जंजीरों में चकड़ा छोड़ देते हैं इस उमीद में कि जब ये ठीक हो जाएंगे ये जंजीरे खुद बखुद खुद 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 जाएंगे उमलत खुद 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 फुद जाएंगे रैस लोक में वक्त अभी एक ब्रेक का है आगे देखेंगे उन लोगों को जो इलाज की खातर इस दर पर जंजीरों से चकड़ दिये गए हैं और हो दो इस दो ब्रेक का है बून बून से सागर बनता है दोस्त इसी लिए छोटी अमाउंट के इंवेस्टमेंट नियमित रूप से सोच कर समझ कर इंवेस्ट कर N.A.C. द्वारा निवेशकों के हितने जारी किसान भाईयों क्या आप जीरा बोना चाहते हैं? जरा ठहरिये और सोचिये भारत भर में सबसे जादा विकने वाला अवनी सीड्स लिमिटेड एहमदबाद का रिसर्च जीरा अवनी 111 ही बोई है ताकि बाद में पच्च्ताना ना पड़े इसमें हैं बारा खास आईवेदिक जड़ी बूचियों का संतुलित मिश्रस ये कोई कोस्मेटिक नहीं आईवेदिक औशिदी है आँ वे जी आँ वे ये लालता मॉदर के साथ मेंबो और हरी मिर्च फ्री है गया तीनों एक से बढ़ करें लेकि तीनों के रगों में खून तो एक ही है ओना ड्रीम सीरी किसान भाईयों क्या आप जीरा बोना चाहते हैं जरा ठहरिए और सोचिए भारत भर में सबसे ज़ादा विकने वाला अवनी सीड्स लिमिटेड एहम्दबाद का रिसर्च जीरा अवनी 111 ही बोईये ताकि बाद में पच्चताना ना पड़े रिसर्जन्ट राजस्तान सुखद निवेश खुश्छान प्रदेश किनी कमाई आखिर किसके बल्बूते पर मेरे सुनाले का ट्रेक्टर के और बला किसमें है ये दम प्रिश की सर्व प्रथम हेवी ड्यूटी ट्रेक्टर रेच अब तक आपने देखा जालोर के प्रतापुरा गाउं में दूर दूर से लोग आते हैं और अपनी मुरादों की चादर चढ़ाते हैं अस्पतालों में इलाज कराकर हारे लोगों को जाल और जन्जीनों से उम्मीदें बधी होती हैं ये आस्था की कैसी बेड़िया है जो इतना भरूसा पैदा करती है माबाब को वो होसला देती हैं कि वो खुद अपने हाथों से अपने बीमार बच्चे को यहां जन्जीनों से बांद देते हैं इस पर यकीन करने का मन तो नहीं करता बहुत मुम्किन है कि आप ऐसे माबाब को संग दिल कहें उन्हें अंदविश्वास से घेरा हुआ माने लेकिन यहां इसमें कुछ अजीब नहीं कितनी हैरानी की बात है ना डॉक्टर ना बिस्तर नहीं दवा मरीजों और उनके परिजनों की आस्था पढ़ी सुनी सुनाई कहानिया पहली तो ये तरगाह मानो बन गई एक ऐसा अस्पतार जहां राजस्थान ही क्या गुजरात महराश तक से लोग अपना अपना मर्स लिए आमेट है बार्मेर के पुरा ना बिमागी हालत आट महीने से खराब है जंजीरों में जगड़ा ये है नरसी प्रोहित साल 2006 से बिमारी के बाद इसकी ये हालत है अब इस लड़की को देखिए बार्मेर की आशा की चार महीने पहले शादे हुए थी लेकिन अब ये हाल है चाचा कहते हैं यहां आकर आरा होगा तो कहां गाता है आप अब खराइशार करवा दूसरा कर आदा तो पैसे लगदेा अब ठीक है अब आप द्लाएबाद में जो फास्ति है तोड़ी साने भी देती है और अप्रपा भी है नहीं झाए नहीं कि मामी आ भी मरघ ये पूरी दुनिया इसे अंदविश्वास का नाम दे लेकिन यहां आने वालों को जंजीरों में भी चमतकार बिखता है बड़ा जीव सा मंसर है एक ऐसी दरगाह जिसे लोग पागलों का अस्पताल मानते है दिमागी विमार यहां महीनों तक पड़े रहते है वहीं इस दरगाह कैमपस में दो मदर से भी चलाय जाते है एक दरगाह कमिटी के जरिये और दूसरा राज्य सरकार की देखरेक में बच्चे यहां तालीम भी लेते है शेहरों में रहने वाले कई लोग हैरान हो सकते है कि ऐसे महाल में बच्चों की बढ़ाई कैसे मुम्किन है लेकिन यहां के लोगों को कुछ भी अजीब नहीं लगता दरगाह कमिटी यहां फैस सर्वरी नाम से एक मदरसा भी चलाती है यहां साथ तालिब जिनें तीन मौलवी तालिम दे रहे हैं इन चात्रों को फार्सी, उर्दू और अर्बी की तालिम दी जाती है राज्य सरकार भी यहां एक मदरसा चला रही है जहां बच्चों को उर्दू के साथ साथ हिंदी और अंग्रेजी की तालिम दी जानी है बाहर के बच्चे करीब सितर असी बच्चे यहां रहते हैं और मदरसे के अंदर तमाम खाना, पीना, रहना, किताबें और गरीब बच्चा आये तो कपड़े भी उसको दिया जाता है और मेडिकल खर्च भी दिया जाता है दर्गाह के बाहर रंग बिरंगी चादरों से सजा बाजा करीब ही दो नीम के पेड़ हैं जिसके नीचे तमाम मुश्किलाग में खिरे जायरी देखे जा सकते हैं जो बड़ी उमीदों के साथ इस दर्ग बराते हैं इनको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि तर्क शास्त्री और मनुवेग्या ने इस दर्गाह से जुड़ी मानिताओं पर क्या कहते हैं उनके लिए तो आस्था के आगे कुछ भी नहीं हमारे इसलाम के अंदर दवाई लेना भी सुननत है उसके मुमानियत नहीं लेकिन हार रुषानी इलाज भी जो है वो सुननत है रुषानी इलाज कभी हमेशा फायदा वो आज अस्पटाल तो आज खुले है दस बीस पचास सालों में अस्पटाल बुले उससे पहले तो सब बज़रुगों के जाड़ों से काम चलता था यह तो आज दुनिया थोड़ी से टेक्निकल उसमें आई है लेकि सदियों पहले आप जाएए जब इन बुजरुगों के तो जाते थे लोग हर तरह का इलाज इनी किया होता था हाँ सब भी धर्मों के लोग हर मज़भ के लोगों को बगर किसी अम्तियास के फैद मिलता है उस सदियों से यह रहा है आप खुद अपनी आज़ों से जाकर देखिए बोलने के क्या बात अबादत आस्था भरुसा रखिए जरूर रखिए लेकिन वो कहा जाता है ना कि बिना दुआ के दवा काम नहीं आती बस उसी हद तक जैसे दवा अकेले असर नहीं दिखाती वैसे महस दुआ के मूते रह जाना भी ठीट नहीं होगा इसलिए हमारी यही गुजारिश है कि दरगाहों मजारों मंदिरों पर यकीदा रखिए लेकिन जहां तक मर्ज का सवाल है डॉक्टरों की राय से ही सब कुछ हो तो बहतर होगा हम ऐसी ही कहानिया आप तक लाते रहेंगे देखते रही रहसे लोग